दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो आप सभी का हमेशा डाउट रहता है कि pi network की जो ऑफिशियल लॉन्चिंग है वो आप सभी को कब देखने को मिलेगी। और आज के वीडियो के अंदर आप सभी को ये चीज़ फाइनली क्लियर हो जाएगी। उसके साथ और भी एक्साइटिंग अपडेट्स हैं, मैं उसके हाईलाइट्स कवर करता हूँ। फायर साइट फॉरम की तरफ से अपडेट आ चुका है, केवाईसी के बारे में आप सभी को पता चलेगा, टेंटेटिव केवाईसी के बारे में भी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, पाई माइग्रेशन का डिटेल्स आ चुकी है कि अभी हाल फिलहाल के अंदर किस हिसाब से माइग्रेशन हो रहा है, प्रमोशंस एंड एडवर्टाइजमेंट के बारे में पता चलेगा कि अभी हाल फिलहाल के अंदर इंटरनेशनल लेवल पे क्या क्या चीज़ें हो रही है, कहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग स्टार्ट की जा रही है, और pi network का जो वैल्यूएशन है इस चीज़ को लेके भी बहुत आप सभी के मन में कंफ्यूजन रहता है, इसको भी हम क्लियर करेंगे। तो वीडियो के अंदर आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आएगी। और एक छोटा सा मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर दें एंड डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे बात की जा रही है what is your Pi node income per day now. तो जो लोग पाई नोड को यूज़ करते हैं तो आप अपना बता सकते हो कि आपकी पर डे की इनकम कितनी हो रही है। और अगर आपको एक्स्ट्रा पाई कॉइन्स को माइन करना है तो आप अपने दोस्तों को रेफर कर सकते हो, नोट्स की आप हेल्प ले सकते हो और सिक्योरिटी सर्कल की आप हेल्प ले सकते हो, जिससे कि आप एक्स्ट्रा पाई कॉइन्स को माइन कर पाओगे। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ जो कि ऑफिशियली pi network की तरफ से आ चुका है। और यहाँ पे बात की जा रही है पाई आर्ट फेस्टिवल के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी इस महीने का जो थीम रखा गया है फोटोग्राफी रखा गया है, जिसके अंदर आप बहुत सारी फोटोज़ वगैरह को सोशल मीडिया पे पोस्ट कर सकते हो हैशटैग पाई आर्ट फेस्टिवल करके। और यहाँ पे आप सभी कुछ भी पोस्ट कर सकते हो, जैसे कहीं शॉप पे आप जाते हो और आपको पाई की पेमेंट वगैरह वहाँ पे देखने को मिलती है, या आपकी केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है, या आप माइनिंग कर रहे हो, कुछ भी एक्स वाई जेड आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हो। और इस चीज़ के बारे में दो बार pi network ने ऑफिशियली पोस्ट किया है, जैसा कि आप स्क्रीन वगैरह पे देख सकते हो। अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे बात की जा रही है pi network की केवाईसी के बारे में, और बहुत सारे लोगों की केवाईसी अब हाल फिलहाल के अंदर कंप्लीट हो रही है। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि हमारी केवाईसी कंप्लीट नहीं हो रही, हमारा सेवन स्टेप के बाद आगे नहीं बढ़ पा रहा, हमारा स्टक हो चुका है, बट हमारा स्टक क्यों हुआ है हमें ये नहीं पता। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि स्टार्टिंग में जब आप फॉर्म भरते हो तो आपको कोई भी गलती नहीं करनी। जब आप फॉर्म को फिल कर रहे हो तो आप अपना नेम, जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर रहे हो एच डी में अपलोड होना चाहिए, और बाकी जो इन्फॉर्मेशन होती हैं, चाहे आपकी फेसबुक वेरिफिकेशन, ईमेल जो होता है वो भी आपका वेरीफाई होना चाहिए, फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए, सब कुछ अच्छे तरीके से अगर आप फिल करोगे तो आपका एक बार में ही केवाईसी वेरीफाई हो जाएगा, वो भी तीन से चार मिनट के अंदर या ज़्यादा से ज़्यादा आधे एक घंटे के अंदर आपका वेरीफाई हो जाएगा। अगर आप कोई भी गलती करते हो तो आपका अकाउंट स्टक हो जाता है और फिर वो वापस आपके पास रिसबमिट का बटन आता है बहुत दिनों बाद, ठीक है।
और अगर आपके पास रिसबमिट का बटन आ चुका है तो आप सभी सही तरीके से फॉर्म को फिल करें और जो लोग सही तरीके से फिल करें उनकी केवाईसी वेरीफाई हो जा रही है। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे हम पाई माइग्रेशंस की बात कर लेते हैं कि अभी हाल फिलहाल के अंदर किस स्पीड से चल रहा है। The total number of Pi wallets migrated during May is ninety seven thousand. तो यहाँ पे आप देखोगे मई की यहाँ पे बात की जा रही है तो नाइन्टी सेवन थाउजेंड से प्लस में अभी हमें माइग्रेटेड देखने को मिल जाते हैं पाई के wallets, which is processing quite slowly. अभी हम बात करें तो पहले के हिसाब से हमें ये स्लो देखने को मिल रहा है, पर टाइम टू टाइम इस चीज़ को इम्प्रूव कर दिया जाएगा। यहाँ पे पाई माइग्रेशंस में मैं आप सभी को जूम करके दिखा देता हूँ कि किस हिसाब से चीज़ें चल रही है। तो यहाँ पे आपको 6 मार्च का देखने को मिलेगा, 7 मार्च का देखने को मिलेगा, तो हर दिन का यहाँ पे शो किया जा रहा है। यहाँ पे आप देखोगे 24,000 एक दिन में हुआ है, फिर उसके बाद twenty six thousand, twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, ठीक है, इस हिसाब से हमें देखने को मिलता है। अब हम यहाँ पे हम बात करते हैं जो अभी लेटेस्ट का चल रहा है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है किसी दिन आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, बिल-, किसी दिन बिल्कुल आपको ना के बराबर देखने को मिलता है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे छः अप्रैल का तो फिफ्टी थाउजेंड के आसपास है, उसके बाद सात अप्रैल की हम बात करें तो थर्टी नाइन है जो कि बहुत कम है, फिर उसके बाद फोर्टी टू थाउजेंड है, फिर बिल्कुल डाउन हो जाता है माइक, माइग्रेशन का हम यहाँ बात करें, फिर उसके बाद एकदम से सिक्सटी थ्री हो जाता है, फिर सिक्सटी सेवन हो जाता है। इस तरीके से हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। अभी हम बात करें मई की, तो मई में एक बार ऑल टाइम हाई गया है जो कि फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास है, और बाकी दिनों पे सत्रह हज़ार, बारह हज़ार, ग्यारह हज़ार, दस हज़ार, तीन हज़ार ऐसे रिड्यूस होता जा रहा है। और टोटल जो ओवरऑल अभी निकल के आया है वो नाइन्टी सेवन थाउजेंड के आसपास है। आई होप सो कि इस चीज़ को इम्प्रूव किया जाएगा और एक एक दिन के अंदर लाखों के आसपास का लोगों का माइग्रेशन ईजिली कंप्लीट हो जाना चाहिए। अब हम चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे हम बात करते हैं किस तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी शॉप्स वगैरह को ओपन किया जा रहा है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, pi network की प्रॉपर आपको शॉप्स देखने को मिलती है जहाँ पे 100% इसी की पेमेंट्स अनेबल है और प्रॉपर आप यहाँ पे स्टिकर, लोगो सब कुछ देख सकते हो। छोटी मोटी शॉप्स नहीं है, बड़ी बड़ी आपको यहाँ पे शॉप्स देखने को मिल जाती है। और जो पुरानी शॉप्स है वहाँ पर भी हमें pi network की जो पेमेंट्स है वो भी अनेबल होते हुए देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं pi network की केवाईसी वेरिफिकेशन के बारे में। यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं टेंटेटिव अप्रूवल के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, टेंटेटिव अप्रूवल के लिए pi network ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे चीज़ों को अपडेट किया है कि आप अपने फेस वेरिफिकेशन की जो प्रॉब्लम थी अब वो सॉर्ट हो चुकी है, तो आप अपना इजीली कंप्लीट कर सकते हो टेंटेटिव अप्रूवल। और टेंटेटिव अप्रूवल फुल केवाईसी नहीं है, फुल केवाईसी के आप बहुत नियर पहुंच जाते हो और ये कंप्लीट करना ज़रूरी है अगर आपकी फुल केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो। अब चलते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पे जो अपडेट आ चुका है वो साउथ कोरिया की तरफ से आ चुका है। यहाँ पे लिखा गया है बड़ा super is a sea food restaurant located in, कहाँ पे है, साउथ कोरिया के अंदर है। और यहाँ पे आप सभी को प्रॉपर जो मेन्यू देखने को मिलता है वो हमें पाई के अंदर देखने को मिल जाता है कि पाई के कॉइन के बिहाफ पे आप यहाँ पे चीज़ों को बेसिकली परचेज कर सकते हो। और यहाँ पे आपको प्रॉपर स्कैनर देखने को मिलता है, पाई स्टोर करके यहाँ पे लिखा गया है। और अलग-अलग लोकेशंस के अंदर बेसिकली ये किया जा रहा है, चाहे छोटे रेस्टोरेंट्स हो चाहे बड़े रेस्टोरेंट्स हो, हर जगह पे हमें ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे हम रेशियो की बात करें तो 50-50 रेशियो चल रहा है, मतलब कि 50% आपको pi coin के अंदर पे करना है, 50% आपको जो वहाँ पे फिएट करेंसी जो उसकी है उसमें पे करना है, ठीक है। ये चीज़ें चल रही है और कहीं कहीं पे हमें 100% प्रॉपर pi coin में ही देखने को मिल जाता है। अब हम दोस्तों बात करने जा रहे हैं pi network के वैल्यूएशन के बारे में, प्राइस के बारे में। तो इस वाली फुटेज के अंदर आप देखोगे पहले में लिखा गया है फ्री, pi coin जो है बिल्कुल फ्री है, जो अभी हाल फिलहाल की कंडीशन है। और यहाँ पे जैसे टाइम बीतेगा, जब ये ऑफिशियली लॉन्चिंग हो जाएगी तो उसके बाद जो इसका प्राइस इंक्रीमेंट है वो आपको तीन डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद धीरे धीरे लोग और जाना स्टार्ट कर देंगे। फिर उसके बाद थर्टी वन डॉलर के आसपास इसका वैल्यूएशन आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद तीन सौ चौदह डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा, जब बहुत सारी मीडिया इस चीज़ को कवर कर रही होगी, जिस तरीके से बिटकॉइन इथीरियम को कवर किया जाता है उस टाइम पे बहुत सारे लोग इस चीज़ को बाय करना स्टार्ट कर देंगे। बट उस टाइम पे इसको लेना उतना ईजी नहीं होगा जिस तरीके से अभी के टाइम में आप बिटकॉइन को देखते हो। तो यहाँ पे हम बात ये कर रहे हैं अब फाइनली प्रैक्टिकल तरीके से कि pi का क्या वैल्यूएशन आप सभी को देखने को मिल सकता है। जब ये ऑफिशियली launch होगा तो स्टार्टिंग में जो आपको इसका वैल्यूएशन देखने को मिलेगा वो पॉइंट थ्री या पॉइंट फोर डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग बोलेंगे ये बहुत कम है, बट स्टार्टिंग की जो लिस्टिंग होगी इसके आसपास ही होगी, पॉइंट टू या पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास ही आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे आपको एक चीज़ पता होगी, pi network का एक प्रोजेक्ट है pi ब्रिजेस करके, उसका कॉइन launch हुआ था, उसका अभी हाल फिलहाल के अंदर वैल्यूएशन की हम बात करें तो पॉइंट फोर डॉलर या point five dollar all time high उसका आपको देखने को मिलता है। और जिसलिए हम पाँच साल से वेट कर रहे हैं, जो कि pi coin है, जो कि मेन प्रोजेक्ट है pi network का, वो जब launch होगा वो स्टार्टिंग में इतने का ही होगा, धीरे धीरे करके जो इसका वैल्यूएशन है आपको एक डॉलर, दो डॉलर, तीन डॉलर ऐसे इंक्रीज़ होता हुआ देखने को मिलेगा। और धीरे धीरे करके जो ये चीज़ें बताई जा रही है इस वाली फुटेज के अंदर, ये चीज़ें हिट हो जाएंगी। और वो होने के पीछे रीज़न यही होगा, जो चीज़ें pi network बोलता है कि हम पी टू पी के रिगार्डिंग बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, ट्रांजैक्शंस के रिलेटेड हम बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, या ओवरऑल हम अपने इकोसिस्टम को N F T, metaverse, gaming, DAO, इन सभी चीज़ों के थ्रू इंक्रीज़ करेंगे। तो यहाँ पे इन सब चीज़ों पे काम किया जा रहा है। अगर ये मार्केट के अंदर बाकी क्रिप्टो करेंसी से बेस्ट निकलती है pi coin, pi network, तो आपको इसका वैल्यूएशन बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि जिसमें ज़्यादा लोगों को पोटेंशियल बेनिफिट देखेगा लोग उसी चीज़ को ज्वाइन करने वाले हैं, ठीक है। I hope so कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। लास्ट ईयर मतलब कि आई थिंक दो साल पहले 2022 के आसपास एंडिंग में pi coin को फेक तरीके से लिस्टेड किया गया था अलग अलग एक्सचेंजेस पे, आप सभी को पता होगा। और उसका स्टार्टिंग जो वैल्यूएशन रखा गया था वो तीन चार डॉलर के आसपास रखा गया था, और धीरे धीरे करके उसका जो वैल्यूएशन है दो सौ तीन सौ डॉलर हर एक एक्सचेंज पे आप सभी को देखने को मिला था। और एक एक्सचेंज था एथलेंटिक एक्सचेंज करके, जहाँ पे हमें उसका वैल्यूएशन सत्तर हज़ार डॉलर देखने को मिला था, जो कि तीन दिनों के अंदर हो चुका था। तो आप अंदाज़ा लगा लो कि कितना बहुत बड़ा वैल्यूएशन वहाँ पे हो चुका था। बट ये सब फेक तरीके से था। आई होप सो कि आपको ये चीज़ पता होगी। और कहीं पर भी अभी तक ऑफिशियली pi network की कोई भी ट्रेडिंग नहीं हो रही है। तो आप सोचो फेक तरीके से आने के बाद इतना अच्छा खासा ये बूस्ट कर सकता है, जब ये रियल तरीके से आएगा तो कितना और आगे जाएगा। तो ये बहुत शॉकिंग होने वाला है। अब हम बात करने जा रहे हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था, जिस चीज़ को लेके आप सभी को मैक्सिमम डाउट रहते हैं pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग को लेके ओपन मेननेट के बारे में। तो यहाँ पे इसी चीज़ के बारे में चीज़ों को कवर किया जा रहा है। यहाँ पे बताया जा रहा है here are the latest updates from Pi core team. Pi core team की तरफ से अभी हाल फिलहाल के अंदर लेटेस्ट अपडेट्स क्या है उस चीज़ को हम देखते हैं। पहले यहाँ पे बात की जा रही है लाइवनेस केवाईसी के बारे में, जो कि अभी रिसेंटली अपडेट किया गया है, जिसमें कि आप अपनी केवाईसी को ईजिली कंप्लीट कर सकते हो। इसमें जो एडिशनल फीचर है वो लाइवनेस का है, जिसमें कि आप अपनी फोटो वेरिफिकेशन को कंप्लीट करते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात की जा रही है केवाईसी डेवलपमेंट के बारे में, और केवाईसी डेवलपमेंट के अंदर बहुत सारी चीज़ों को किया जा रहा है। This process is being implemented step by step, please be patient as we are working to accelerate the KYC process, ठीक है। तो यहाँ पे जो केवाईसी प्रोसेस है उसको ये इंटरनली पता नहीं किस तरीके से इम्प्रूव कर रहे हैं, बट ओवरऑल जो ये डेवलपमेंट कर रहे हैं जिससे कि लोगों की जल्दी से जल्दी केवाईसी कंप्लीट हो पाए। और पाइको टीम ने तीन कंडीशंस रखी थी, जिसमें पहली कंडीशन है केवाईसी सबकी कंप्लीट होनी चाहिए। सेकंड जो कंडीशन है वो है यूटिलिटी को लेके, जिसके अंदर हैक्टन के थ्रू आप बहुत सारी एप्लीकेशंस वगैरह को देखते हो, जिसमें लॉट्स ऑफ एप्लीकेशंस क्रिएट होती हैं जो कि ओवरऑल इकोसिस्टम को अच्छा करने वाली है। और तीसरी चीज़ है एक्सटर्नल फैक्टर्स भी डिपेंड करते हैं, कहीं पर वॉर ना हो रहा हो, रूल एंड रेगुलेशंस को ब्रेक ना किया जा रहा हो, ठीक है। ऐसी चीज़ें देखनी पड़ती है जिससे कि pi network अगर launch हो तो कहीं पर भी लॉस बेयर ना करना पड़े इसको, ये अच्छा एक तरीके से स्टार्टिंग से ही अच्छा पोटेंशियल में चले जाए। अब यहाँ पे सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि pi network की जो ऑफिशियल लॉन्चिंग है वो हमें कब देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे बात की जा रही है open mainnet launch schedule, the launch date will be announce on the official website about a month before, expected in late Q three और क्यू फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे आप सभी देख पाओगे ओपन मेननेट की जो डेट की बात की जा रही है, जो शेड्यूल किया जा रहा है, उसमें बात की जा रही है कि क्यू थ्री या क्यू फोर में आपको ये देखने को मिल सकता है, मतलब क्वार्टर थ्री या क्वार्टर फोर के आसपास आपको ये देखने को मिल सकता है 2024 के अंदर। और मोस्टली चांसेस ये बन रहे हैं कि 2024 से एंडिंग से पहले ही आप सभी को इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग देखने को मिल जाएगी, क्योंकि ओवरऑल ये अपने इकोसिस्टम को एक अच्छे लेवल पे ले जा चुके हैं और पाँच साल से ऊपर हो चुका है। और मेजरली चीज़ों की यहाँ पे बात करें तो यूटिलिटी को लेके बहुत अच्छे से काम किया जा रहा है, जिसके अंदर आप बहुत सारी एप्लीकेशंस देखते हो और केवाईसी को लेके भी इंप्रूवमेंट हो रहा है। तो अगर ये चीज़ें हो जाती है, तीन कंडीशंस हो जाती हैं, तो जो ये चीज़ें बताई जा रही है क्यू थ्री या क्यू फोर टू के अंदर, तो आप सभी को इस टाइम पे pi network की ऑफिशियल लॉन्चिंग देखने को मिल सकती है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।